हेलो दोस्तों, BSY_Campus में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। शिवम, अर्पित, हिमांशु, विमल, जसवीर, कृष्णा, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्ते। हम लोग परसेंटेज की क्लास चल रही थी, प्रतिशत, ठीक है, प्रतिशत। चलिए हम फटाफट आपको रिवीजन कराते हैं, हमने क्या क्या करा दिया है और आगे कंटिन्यू करते हैं। पहले तो फ्रैक्शन वैल्यू हम आपको रिपीट कराते हैं, ठीक है। एक बटा दो की फ्रैक्शन क्या आएगा? पचास परसेंट। एक बटा तीन, तैंतीस सही एक बटा तीन या three point thirty three point three three. एक बटा चार पच्चीस परसेंट और एक बटा पाँच बीस परसेंट। एक बटा छः सोलह सही दो बटे तीन या सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स और एक बटा सात चौदह सही दो बटे सात या चौदह पॉइंट टू एट, चौदह दशमलव दो आठ और एक बटा आठ साढ़े बारह या बारह सही एक बटा दो। ऐसे ही एक बटा नौ ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट, एक बटा दस दस परसेंट, ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट, एक बटा दस दस, एक बटा ग्यारह नौ सही एक बटा ग्यारह परसेंट या नौ पॉइंट जीरो नौ, एक बटे बारह, एक बटे बारह बताइए कमेंट में जल्दी फटाफट। एक बटे बारह, एक बटे तेरह, एक बटे चौदह, एक बटे पंद्रह बताइए। आठ सही एक बटे तीन या आठ पॉइंट थ्री थ्री, आठ सही एक बटा तीन परसेंट या आठ पॉइंट थ्री थ्री। एक बटे तेरह, एक बटे तेरह बोलिए, सात सही नौ बटे तेरह या सात पॉइंट सिक्स नौ, सात सही नौ बटे तेरह या सात पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट। एक बटे चौदह, सात सही दो बटे सात, सात सही सात सही एक बटे सात या सात पॉइंट वन फोर।
सात पॉइंट वन फोर, एक बटे पंद्रह, एक बटे पंद्रह बताइए, छः सही दो बटा तीन या छः दशमलव छः छः, छः सही दो बटा तीन या छः दशमलव छः छः, ठीक है, नोट करिए। ऐसे ही एक बटा नौ बताया था हमने, पॉइंट वन वन, दो बटा नौ, पॉइंट टू टू, तीन बटा नौ, पॉइंट थ्री थ्री, चार बटा नौ, पॉइंट फोर फोर, पाँच बटा नौ, ठीक है, ऐसे करके मल्टीप्लाई में ये होंगे, ठीक है। इसके बाद हमने एक बटा आठ, साढ़े बारह, दो बटा आठ, पच्चीस परसेंट, तीन बटा आठ, साढ़े सैंतीस, चार बटा आठ, ऐसे करके हमने आपको अगली क्लास में बताए थे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर डालिए आज इलेवन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है देखिए। आप एक दो बार ऐसे ही लिख लिख के करेंगे तो ये फ्रैक्शन वैल्यू आपको याद हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर डालिए ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है आपका, देखिए एक सौ साठ का पैंतालीस परसेंट प्लस दो सौ पचास का चौदह परसेंट, एक सौ साठ का पैंतालीस परसेंट प्लस एक सौ साठ का पैंतालीस परसेंट प्लस दो सौ पचास का चौदह परसेंट इक्वल में है आपका एक्स माइनस तेईस। इसे सॉल्व करना है, करिए। RS Agrawal Book की बुक है, हमारा जो चैप्टर चल रहा है परसेंटेज, ठीक है, प्रतिशतता। देखिए कैसे करेंगे, एक सौ साठ का का मतलब गुणा पैंतालीस बटे परसेंट का मतलब सौ अपॉन में प्लस दो सौ पचास गुणा चौदह बटे सौ बराबर में एक्स माइनस तेईस, एक्स माइनस तेईस, इसे कट करिए जीरो से जीरो, पाँच से कट करिए पाँच दूनी दस और पाँच निम पैंतालीस, दो से काटिए दो एकन दो, दो अट्ठे सोलह, आठ और नौ का गुणा करेंगे तो आठ निम बहत्तर प्लस इसे सॉल्व करिए पच्चीस ढाई दो सौ पचास, पच्चीस चकू सौ, फिर दो से कटिए दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, दो एकन दो, दो पंचे दस, सात और पाँच का गुणा, सात और पाँच का गुणा करेंगे तो सात पन्ना पैंतीस बराबर एक्स माइनस तेईस।
इस तेईस को जो माइनस का इधर लाइए तो ये प्लस का हो जाएगा, तो बहत्तर प्लस पैंतीस प्लस तेईस बराबर एक्स। इसे ऐड करिए, तीन पाँच आठ, आठ दो दस की जीरो हासिल एक, तीन और तीन छः, छः और सात तेरह, तो x बराबर आपका क्या निकल के आया एक सौ तीस। ठीक है, यही आपका आंसर हो गया जी, x बराबर एक सौ तीस। देखिए एक सौ साठ का पैंतालीस परसेंट का का मतलब गुणा अपॉन सौ प्लस दो सौ पचास का चौदह परसेंट। ठीक है, इसको ऐड किया तो एक सौ तीस आया, x बराबर एक सौ तीस आंसर हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह नोट करिए इसे। अगला क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह क्या है? क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह है तीन सौ पचास का छियासठ percent plus question mark equal में है बारह सौ छप्पन का पाँच बटे आठ क्या होगा? देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह क्या है? तीन सौ पचास का, तीन सौ पचास का छियासठ परसेंट प्लस तीन सौ पचास का छियासठ परसेंट प्लस यहाँ पे है क्वेश्चन मार्क बराबर बारह सौ छप्पन का, बारह सौ छप्पन का पाँच बटे आठ। ये सॉल्व करिए इसे। तो देखिए कैसे करेंगे। तीन सौ पचास का का मतलब गुणा छियासठ परसेंट का मतलब होता है एक बटे सौ। अब एक का किसी भी संख्या में गुणा करेंगे तो वही संख्या रहेगी, इसलिए हम ये एक नहीं लिखते हैं। प्लस क्वेश्चन मार्क की जगह हमने क्या मान लिया, एक्स, हाँ क्वेश्चन मार्क ही है, एक्स बराबर बारह सौ छप्पन का का मतलब गुणा पाँच बटे आठ, आठ से डिवाइड करिए बारह सौ छप्पन में तो आठ एकन आठ, आठ एकन आठ, चार बचा यहाँ पैंतालीस हो गया, आठ पंचे चालीस, पाँच बचा छप्पन हो गया, आठ सत्ते छप्पन। इसे सॉल्व करिए, जीरो से जीरो, फिर पाँच से काटिए, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, दो से फिर कट जाएगा दो एकन दो और तैंतीस दूनी छियासठ, सात और तैंतीस का गुणा करिए, सात या इक्कीस की एक हासिल दो, सात या इक्कीस और दो तेईस, प्लस का एक्स बराबर इसका इसमें गुणा करिए एक सौ सत्तावन गुणा पाँच, तो इसको इधर ले जाइए, पहले इसका गुणा करिए एक सौ सत्तावन गुणा पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस की पाँच हासिल तीन, पाँच पचम पच्चीस, पच्चीस और तीन अट्ठाईस की आठ हासिल दो, पाँच एकन पाँच और दो सात, एक्स बराबर ये प्लस का है इधर ले जाइए तो क्या माइनस का हो जाएगा, तो दो सौ इकतीस बराबर एक्स बराबर सात सौ पचासी में से दो सौ इकतीस माइनस करिए, कितना बचेगा आपका, वही आंसर। पाँच में से एक जाएगा चार बचेगा, आठ में से तीन जाएगा क्या पाँच बचेगा, और इधर सात में से दो जाएगा क्या बचेगा, पाँच बचेगा। एक्स बराबर कितना आया आपका पाँच सौ चौवन, यही आपका आंसर हो गया। नोट करिए इसे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर डालिए तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह कह रहा है सात सौ पचास का चौंसठ परसेंट डिवाइड चार इक्वल में एक्स डिवाइड बाई फाइव, सात सौ पचास का सात सौ पचास का चार परसेंट, सॉरी सात सौ पचास का चौंसठ परसेंट भाग चार बराबर में है आपका क्वेश्चन मार्क और इधर भाग पाँच। ठीक है, इसे सॉल्व करना है, करिए, कैसे करेंगे देखिए इधर। सबसे पहले सात सौ पचास का का मतलब गुणा और परसेंट का मतलब अपॉन में हंड्रेड, डिवाइड है तो गुणा इसको वन अपॉन फोर लिख लेंगे। अरे किसी भी संख्या का डिवाइड जैसे ये करना है आठ बटे आठ का डिवाइड चार में करना है तो हम इसे आठ बटे चार भी तो लिख सकते हैं, ठीक है। तो वही हमने किया है। इसके बाद क्या करेंगे देखिए आगे, बराबर, अब क्वेश्चन मार्क की जगह हमने मान लिया x, फिर डिवाइड है तो इसे भी हम अपॉन में लिख लेंगे, ठीक है। इसके बाद इसे कट करिए, जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच से काटिए पंद्रह पना पचहत्तर होता है और पाँच दूनी दस, फिर दो से कटिए बत्तीस दूनी चौंसठ हो गया, चार इसे कट करिए चार एकन चार, चार अट्ठू बत्तीस हो गया, पंद्रह और आठ बचा पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस बराबर इधर क्या बचा है एक्स बटे पाँच, क्रॉस गुणा करिए तो एक्स बराबर बारह और पाँच बारह पंचे साठ, कितना आया एक्स बराबर आपका आंसर आ गया छः सौ, एक्स बराबर छः सौ। नोट करिए इसे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह डालिए। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर चौदह है छत्तीस सौ का सात बटे नौ का पैंतालीस परसेंट का पैंतीस परसेंट कितना होगा। छत्तीस सौ का सात बटे नौ, छत्तीस सौ का सात बटे नौ का पैंतालीस परसेंट का पैंतीस परसेंट बराबर में है आपका क्वेश्चन मार्क। तो देखिए इधर कैसे करेंगे इसे सॉल्व। छत्तीस सौ का का मतलब गुणा सात बटे नौ, फिर का का मतलब गुणा पैंतालीस बटे सौ, सौ क्यों करते हैं ये परसेंट का चिन्ह लगा है इसे हटाने के लिए, ठीक है। फिर का का मतलब गुणा पैंतीस बटे सौ, इसे सॉल्व करना है, करिए। नौ से पहले तो दो जीरो से दो जीरो खत्म, नौ एकन नौ, नौ चौकू छत्तीस, ठीक है। फिर चार से इसे कट करिए, पच्चीस चौकू सौ, चार एकन चार हो गया, और पच्चीस चौकू सौ। फिर पाँच से कट करिए, पचम पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस। फिर पाँच से इसे कट करिए, पाँच एकन पाँच, पाँच नेम पैंतालीस। अब कितना बचा आपका, सात इंटू नौ इंटू सात, तो सात निम तिरसठ, तिरसठ इंटू सात, तिरसठ का गुणा सात में करिए तो छः सत्तो बयालीस, चार सौ बीस और इक्कीस, साठ। अब हमने इसे फास्ट कैसे कर लिया है देखिए, साठ प्लस तीन लिख सकते हैं तिरसठ को, और गुणा करना है आपको सात का, क्योंकि तिरसठ की तो टेबल पता नहीं है ना, तिरसठ सत्ते आपको पता है, ठीक है। आपको तो थर्टी तक टेबल भी नहीं याद की गई आपसे, हम बार बार रोज कह रहे हैं। तो देखिए क्या करना है आपको, साठ प्लस तीन तो साठ, छः का तो टेबल पता है, छः सत्ते बयालीस, चार सौ बीस, ठीक है, जीरो लगा दिया, और सात तियो इक्कीस, फिर इक्कीस ऐड करने, चार सौ बीस इक्कीस कितना हो जाएगा, चार सौ इकतालीस। तो आंसर क्या आ गया आपका, चार सौ इकतालीस। ऐसे कैलकुलेशन फास्ट करिए। सबसे पहले कैलकुलेशन अगर आपको फास्ट करनी है तो <clears throat> तीस तक पहाड़े याद करने हैं, तीस तक वर्गमूल और बीस तक क्यूब घनमूल, ठीक है। नोट करिए इसे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर देखिए पंद्रह। चलिए तो क्वेश्चन पंद्रह क्या है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, बयालीस सौ चालीस का तीन बटे पाँच का पचहत्तर परसेंट का पच्चीस परसेंट कितना, बयालीस सौ बीस, बयालीस सौ चालीस का, बयालीस सौ चालीस का तीन बटे पाँच का तीन बटे पाँच का पचहत्तर परसेंट का पचहत्तर परसेंट का पच्चीस परसेंट कितना, बराबर में क्वेश्चन मार्क। आज का लास्ट क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व करिए, बताइए आंसर कितना आएगा।
देखिए इसे कैसे करेंगे। बयालीस सौ चालीस इंटू तीन बटे पाँच का का मतलब गुणा पचहत्तर बटे सौ का का मतलब गुणा पच्चीस बटे सौ। कट करिए इसे, पच्चीस एकन पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ, पच्चीस तियो पचहत्तर और पच्चीस चौकू सौ। ठीक है, अब देखिए इसे चार चार से कट करिए, चार एकन चार, इसे कट करिए चार ढाई चालीस और चार छिंग चौबीस, फिर चार से कट हो जाएगा चार एकन चार, चार दूनी आठ, दो बचा चार दूनी आठ, दो बचा चार छिंग चौबीस, फिर दो बचा चार पंचे बीस, तो दो सौ पैंसठ को फिर पाँच से कट करिए, पचम पच्चीस और पाँच तियो पंद्रह, इधर क्या बचा है तीन और तीन, तो तीन गुणा तीन गुणा कर लीजिए, तिरपन गुणा नौ करिए। अब वही तिरपन नौ पना पैंतालीस, चार सौ पचास और सत्ताईस कितना होगा, ऐसे फास्ट कैलकुलेशन करनी है। हमने इसको कैसे किया है, पचास प्लस तीन गुणा नौ, तो पचास पाँच पैंतालीस, चार सौ पचास हो गया, प्लस नौ तियो सत्ताईस, अब पचास बीस सत्तर, सात सतहत्तर, तो आंसर आपका कितना आ गया इसका चार सौ सतहत्तर। ठीक है, चार सौ सतहत्तर। चलिए तो आज के लिए इतना ही। खुश रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए।